Avoid avoidance, the only way to deal with fear is to face it. बिल्कुल सही सुना आपने, अपने डर से बचे नहीं, उसका सामना करें. हमारे डर से बचना ही हमें आगे बढ़ने से रोकता है, it makes us anxious. हम डरते क्यों हैं, because we are human beings, you are. और ये भी कई तरहे की feeling में से एक feeling है, जिसे कहते हैं डर. और अगर हम हमारे अंदर हर feeling को मैसूस करते हैं, तो इसे भी मैसूस करना जायज है. पर लिमिट में, unlimited तो कुछ भी अच्छा नहीं होता, चाहे वो कोई अच्छे ही चीज क्यों नहीं हो. डर सिर्थ भूत पित और आत्मा या अंधिरे का ही नहीं होता है, डर बहुत तरीकिके होते हैं, जैसे जोब ना लगने का डर, जोब छूट जाने का डर, कोई important दिंग भूल जाने का डर, टार्ट खाने का डर, result आने से पहले fail हो जाने का डर, it is just in daily life and we know and suffer from this already. खुद को शान्त बनाए रखें और वही करें जो शुरक सीचर, यदि आप अपने आपको जादा पैनिक पाते हैं तो ब्रेक लें और कुछ ऐसा करें जो आपको शान्ती परदान करें, be comfortable और अगर आपको इसमें safe feel होता है तो आप अपने डर को explore करें और अगर जरूरत करना है कि चुपचा बैठे और प्रेजंट को observe करें और अपने डर को recognize करें and if you can be curious and try to get rid of it with your smart I know यह इतना असान नहीं है पर मश्किल भी नहीं है positive mind रखें हमेशा अपने आसपास positive things को notice करें फिर हमें और लोगों से बिलकुल अलग कर देता है क्योंकि हमारा mind में वही things हमेशा चलते हैं और family में ध्यान हट जाता है इसलिए family में से connect रहें और connect करने की कोशिच करें गुस्से में control रखें क्योंकि हम कंट्रोल नहीं कर पाते हरी आदी में गूमने जाएं आसपास हरा भरा environment देखके आपका में relax फिल करेगा और आपको महां पर lively और hopefulness type की feeling आएगी अपने डर चिंता का साम न करें ताकि वैं कमजोर हो अपने जीवन के रास्तों को पहचान ये की आपको कैसे आगे बढ़ विद यूरस अज फाइन डूंट इंग्नोर अधर पाथ आपको अधर आपको अधर पसंद आयो तो लाइक की शेयर के जे एंड सब्सक्राइब कीजिए और हमारा साथ लिजिए